हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आज हम बात करने वाले हैं पाठ्य योजना संख्या तेरह के बारे में। आप लोगों को मैं बता दूं, अभी पाठ्य योजना संख्या बारह जो है उसको मैं थोड़ा बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो कि देखिए कोई एक सीक्वेंस नहीं है, आप तेरह बारह जो है बारह की जगह आप तेरह को लिख लीजिए, ठीक है। और उसके बाद मैं अगर बारह को बता रहा हूँ तो उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। बस ये है कि नंबर ऑफ लेसन प्लान्स जो मैंने डिसाइड, जो हम लोगों ने डिसाइड किए हैं कि भाई इस सब्जेक्ट के तीन होने चाहिए, इसके तीन होने चाहिए, वो आपको पूरे मिलेंगे उतने में, ठीक है। तो बारह नंबर lesson plan मैं बाद में बताऊंगा, अभी ये थर्टीन नंबर lesson plan है आपका। विद्यालय का नाम आपके विद्यालय का नाम होगा, जो भी है। डेट आप अभी यहाँ पर जो है आप वो डालेंगे जिस दिन आपकी टीचिंग हो रही है। क्लास थर्ड है आपका, चक्र तृतीय चल रहा है, अवधि thirty minutes and subject is science. दोस्तों हम बात करने वाले हैं, और आपको मैं बता दूं, मैंने इसके पहले भी बोला था कि अदर आप अगर आप यूट्यूब चैनल्स की बात करेंगे तो जो ओल्ड आपके लगभग मैंने देखा है ओल्ड आपके जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंगली चीज़ें चल रही हैं। आप लोग अपडेट करिए अपने आप को, क्योंकि आपका सिलेबस मतलब वन टू फाइव जिस क्लास में आप हैं, प्राइमरी टीचर उसकी मैं बात करूँ प्राथमिक स्कूल की, जहाँ पर आपकी टीचिंग लगी है, ठीक है, वहाँ पर सिलेबस चेंज हो गया है। तो ये सिलेबस जो चेंज है उसके अकॉर्डिंगली lesson plan अलग से बनाया गया है ये, ठीक है। ऐसे में तो इलेक्ट्रॉनिक स्टडी पर कक्षा तीन, चार और पाँच के लेसन प्लान्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, पहले से थे, लेकिन वो पुराने सिलेबस के हैं, ये नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है। पानी अनमोल है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, तो आप लोग अपडेटेड होकर के चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं यहाँ पर जनरल ऑब्जेक्टिव के बारे में, सामान्य उद्देश्य को लेकर के। इसमें लिखा हुआ है आपका कि छात्रों को विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, ये तो आपका पहला देखने को मिला। छात्रों में तार्किक शक्ति का विकास करना। सेकंड थर्ड इज छात्रों को विज्ञान विषय का व्यावहारिक ज्ञान प्रदान करना। ईच एंड एवरीथिंग जो भी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर सामान्य उद्देश्य के बारे में, सब कुछ विज्ञान से रिलेटेड है। छात्र में अनुसंधानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना, और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक चित्र जो है, जी हाँ, वो यहाँ पर लगाया गया है एक, तो लिखा हुआ है कि जमीन के अंदर पानी की सतह को उचित रखने के लिए वर्षा जल का संग्रहण। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ, अब आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ऐसे चित्र भी आप चस्पा कर सकते हैं जैसे इसमें चिपकाया गया है, तो ये बहुत बेहतरीन तरीका रहेगा एक तरीके से बताने का, तो इसको भी आप बनाइएगा ज़रूर। विशिष्ट उद्देश्य की बात करते हैं, छात्रों पानी अनमोल है नामक पाठ का अध्ययन करते हुए उसके महत्व के विषय में बताना या उसके महत्व के विषय में ज्ञान कराना, ये है special objective and and that is totally dependent on किसके ऊपर आपके जो भी आपका टॉपिक है। टीएलएम की बात कर लेते हैं कि भाई शिक्षण सहायक सामग्री या सहायक सामग्री सीधा सा आप कौन सा यूज़ करेंगे, तो लिखा हुआ है पाठ से संबंधित चार्ट एवं चित्रों का प्रदर्शन।
जो भी चार्ट होंगे, जो भी चित्र होंगे, उनके प्रदर्शन को लेकर के आप बात कर रहे हो यहाँ पे। पूर्व ज्ञान, छात्रों, छात्र पानी एवं उसके उपयोग के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। जब आप पानी की बात करते हो, उनसे आपने पूछा तो वो सामान्य जानकारी उसके बारे में रखते हैं। आगे देख लेते हैं हम दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका प्रस्तावना प्रश्न, ठीक है, और इसमें है क्रम संख्या, छात्र अध्यापिका की क्रिया और छात्र क्रिया सेकंड कॉलम में। तो अगर बात करें पहले सवाल को लेकर के कि बच्चों खाना खाने के बाद हम क्या पीते हैं, तो आंसर आता है कि खाना खाने के बाद हम पानी पीते हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन इज पानी का उपयोग हम कहाँ कहाँ करते हैं। तो पीने में हो गया आपका, खाना बनाने में, नहाने में, घर बर्तनों की सफाई करने में आदि कार्यों में हम पानी का उपयोग जो है वो कर रहे होते हैं। इन कार्यों के अलावा हम पानी का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। अब भाई जहाँ जहाँ उपयोग कर सकते थे सारी चीज़ों के बारे में तो उन्होंने बता दिया, अब और कहाँ करते हैं ये वो नहीं जानते, क्योंकि अलग से फिर से सवाल आ गया कि भाई और कहाँ करते हैं, तो ये उनके लिए समस्यात्मक सवाल हो गया। और यहाँ पर देखिए एक फिर से एक लोगो बना करके यहाँ पर लगाया गया है, स्नान करता हुआ बच्चा। तो आप इसको चित्र को ऐसे इंटरनेट से देख करके, जैसे मैंने बोला आप डाउनलोड करके और प्रिंट निकाल करके ब्लैक एंड वाइट निकलवाइए, ऊपर से स्केच वगैरह चला देंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा और जो है ठीक है, और कट करके इसको लगा सकते हैं। आगे देखते हैं इसमें उद्देश्य कथन। इसमें लिखा है छात्रों आज हम अपनी आ, आज हम पानी अनमोल है नामक पाठ का विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो ये हो गया एक ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट एंड रिप्रेजेंटेशन पर आते हैं, प्रस्तुतिकरण पे। इसमें लिखा हुआ है छात्र अध्यापिका का कथन और छात्र का कथन। ध्यान से सुनिएगा, हम सब पानी का उपयोग प्रतिदिन करते हैं, पानी पीते हैं, उससे कपड़े धुलते हैं, खाना पकाते हैं, बर्तनों घर की सफाई भी करते हैं। इन कार्यों के अलावा हम आगे देखते हैं, और जो राइट साइड में है यहाँ पर थोड़ा कट गया है, तो यहाँ पर क्या है कि छात्र उसे ध्यानपूर्वक सुनते जाएंगे, वही लिखा हुआ है। इसके अलावा हम पानी का उपयोग पशु पक्षियों, पेड़ पौधों के प्यास बुझाने में भी उपयोग करते हैं, क्योंकि हमारी तरह इन्हें भी पानी की आवश्यकता होती है। आपने देखा कितनी अच्छी तरीके से जो है यहाँ पर बताया गया है कि इन्हें भी पानी की ज़रूरत होती है और सारी चीज़ें, ठीक है। और यहाँ पर एक बार फिर से एक चित्र को, चित्र के माध्यम से ये चीज़ दिखाई गई है, आप देख पा रहे होंगे एक लोगो लगा हुआ है आपका, बिल्कुल मैं इसी की बात कर रहा हूँ। तो इसमें क्या है आपका कि पेड़ पौधे लगाएं और उनकी देखभाल करें। आप वो चित्र लगाएंगे, देखिए वहाँ पर जो है आपका पानी जो है देने वाला, जो पानी भर के उसमें आप फवारा के तरीके से जो है पानी दे सकते हो, सारी चीज़ें, ठीक है। हजारा आई थिंक बोलते हैं इसको, ध्यान नहीं है एग्जैक्टली, आप लोग क्लियर करिएगा कि इसको कहते क्या है, ठीक है। तो ये हो गया, उससे पानी देने वाली बात हो गई। तो विकासात्मक सवाल पे आते हैं। लिखा हुआ है पेड़ पौधे किन कारणों से सूखते हैं।
तो यहाँ पर है पानी ना मिलने के कारण। उन्होंने आंसर क्या दिया? पानी ना मिलने के कारण। सेकंड वन इज़, यदि पेड़ पौधों को पानी ना मिले तो क्या होगा? यहाँ पर अगर पानी ना मिले तो ये इतना तो पता चल गया कि भाई किन कारणों से सूखते हैं, और पेड़ पौधों को पानी ना मिले तो क्या होगा। मान लीजिए फिर से एक समस्यात्मक सवाल है, कुछ बच्चे हैं आंसर नहीं दे पाए इसका, वो निरुत्तर हो गए, वो नहीं समझ पा रहे कि क्या होगा, ठीक है। तो या इन्होंने पूछ लिया कि पेड़ पौधों को पानी नहीं मिले तो और क्या होगा, तो ऐसे में ये उनके लिए समस्यात्मक सवाल हो जाएगा। स्पष्टीकरण पर आते हैं, पेड़ पौधों के लिए भी पानी आवश्यक है, बिना पानी पेड़ पौधों का विकास नहीं हो पाता है, लगातार पानी की कमी से पेड़ पौधे सूख जाते हैं। ये चीज़ें बताई जा रही हैं आपके द्वारा, आप प्रशिक्षु, आप ट्रेनी हैं, आपके द्वारा बताई जा रही हैं, ठीक है। या आप छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका, आप अपने आप को बता लें, कह लें, और जो स्टूडेंट्स हैं वो उसको केयरफुली जो है सुनते जाएंगे, उसको ध्यानपूर्वक सुनते जाएंगे। बोधात्मक सवाल की बात करते हैं। चलिए, लिखा हुआ है कि आप पानी का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। इस सवाल को लेकर के कि भाई कैसे वो जो है एक बोधात्मक एक ज्ञान वाला जो प्रश्न है वो कैसे जो है हम डेवलप कर सकते हैं। तो लिखा हुआ है खाना पकाने, कपड़े धुलने, बर्तन और घर की सफाई आदि कार्यों में जो है पानी का उपयोग हम करते हैं या उपयोग कर सकते हैं। सेकंड वन इज़ पेड़ पौधे किन कारणों से सूखते हैं, तो फिर से उत्तर देखने को मिला भाई पानी ना मिलने के कारण पेड़ पौधे जो है वो सूख जाते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद अगर मैं बात करूं, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैंने किनारे नहीं किया था, दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर। चलिए आगे देखते हैं। और उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है कि क्या हमारे जीवन के लिए पानी अनमोल है, तो वहाँ पर उत्तर देखने को मिलता है कि हाँ, हमारे जीवन के लिए पानी जो है वो अनमोल है। आते हैं श्यामपट्ट कार्य पर, जो आपका ब्लैक बोर्ड वर्क है उसके ऊपर लिखा हुआ डेट है, आपका दिनांक है, विषय है, प्रकरण कक्षा तीन, आपका चक्रावधि को लेकर के बात की जा रही है, ठीक। आगे इसमें पेड़ पौधे किन कारणों से सूख जाते हैं, पहला सवाल। और देखिए प्रकरण यहाँ पर डाला हुआ है कि पानी अनमोल है, पेड़ पौधे किन कारणों से सूख जाते हैं। उत्तर मिलता है कि पानी न मिलने के कारण जो है पेड़ पौधे सूख जाते हैं। दूसरा है कि क्या हमारे जीवन के लिए पानी अनमोल है, तो ऐसे में हाँ, उत्तर क्या आता है कि हाँ, हमारे जीवन के लिए जो है पानी अनमोल है। निरीक्षण कार्य में वही चीज़ें बिल्कुल, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य अपनी कार्य पुस्तिका में उतार रहे होंगे तब छात्राध्यापिका कक्षा कक्ष का निरीक्षण करते हुए छात्रों की आवश्यकता अनुसार सहायता भी करेंगी, ठीक है। और ज़रूरत पड़ रही तो सहायता करेंगे, अदरवाइज उन्होंने सारी चीज़ें बता दी हैं, ब्लैक बोर्ड से वो कॉपी कर रहे होते हैं चीज़ों को, ठीक है। पुनरावृत्ति सवाल की बात करते हैं, पानी का उपयोग आप कहाँ कहाँ करते हो। एक सवाल आया, एक रिवीजन वर्क आया कि भाई कहाँ कहाँ आप पानी का उपयोग कर सकते हो। अब ये रिवीजन वर्क ऐसे हैं जिनका आंसर उनको खुद ही देना है, आप सारी चीज़ों को बोधात्मक सवाल में इसके पहले सब में पढ़ा चुके हो।
अब इसका उत्तर वो स्वतः ही देंगे। पेड़ पौधे किन कारणों से सूख जाते हैं? दूसरा और तीसरा लिखा हुआ है कि पानी हमारे जीवन के लिए आवश्यक है, क्यों? तो ये सवाल दोस्तों जो है देखने को मिलते हैं जब आप पुनरावृत्ति सवाल में उनको देंगे। नाउ गृह कार्य की बात करते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। लिखा है कि हम सब पानी का उपयोग, फिर स्पेस दे दिया है, डैश करके ही करते हैं कि किस लिए करते हैं, कहाँ करते हैं, पेड़ पौधों के लिए भी क्या आवश्यक है, तो वहाँ पर भरना है आपको। तीसरा सवाल लिखा हुआ है, मतलब वो बच्चे भरेंगे, बिना पानी के पेड़ पौधों का फिर स्पेस नहीं हो पाता है। चौथा लिखा हुआ है पानी की कमी से कौन सूख जाते हैं, वो यहाँ पे इंडिकेट करना है। तो दोस्तों ये था जो है, ये थी आपकी पाठ्य योजना संख्या तेरह पूरी तरीके से। पाठ्य योजना संख्या मैंने जैसा कि स्टार्टिंग में बोला बारह मैं जल्दी ही बता दूंगा आप लोगों को। पाठ्य योजना संख्या तेरह लिखिए। और आप लोगों को मैं इत्तला कर दूं कि आपका आ, जो B T C D El Ed ऐसे बना होगा lesson plan D El Ed third semester, ठीक है, उसमें जा कर के आप देखोगे आपको लेसन प्लान्स, जी हाँ, उसमें लेसन प्लान की आपके जितने भी लेसन प्लान्स हैं वो सारे के सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर दिया करें, जितना ज़्यादा हो सके आपके कॉलेज की, आपके जो भी ग्रुप्स हैं उनमें शेयर कर देंगे तो बाकी लोगों के साथ में भी ये चीज़ जो है बढ़ जाएगी और वो लोग भी लिख पाएंगे अच्छे तरीके से जो अपडेटेड सिलेबस है उसके साथ में। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ऐसे ही अपने आप को अपडेटेड रखने के लिए। हाजिर होते हैं जल्दी ही एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।